नमस्कार, आप देख रहे हैं NewZ world India पर अपना उत्तराखंड। आपके साथ मैं हूं भारती सिंह। शुरू करते हैं खबरों का सफर। उत्तराखंड की नीती घाटी में बसे गांवों की सरकार जल्द ही सूरत बदलने वाली है। सरकार की कोशिशों के बाद जल्द ही ये गांव डबल लेन वाले मार्गों से जुड़ जाएगा। सरकार के इस अहम कदम के बाद यहां रहने वाले लोगों के साथ सेना की आवाजाही भी बेहद आरामदायक हो जाएगी। मार्च में बर्फ पिघलने के बाद BRO मलारी से नीति तक सड़क के चौड़ीकरण का काम शुरू कर देगा। ये चौड़ीकरण जिले की नीती घाटी पर्यटन के साथ ही सामरिक दृष्टि से भी महत्वपूर्ण होगा, क्योंकि यहाँ भोटिया जनजाति के करीब 12 गांव हैं। मलारी नीति सड़क अभी तक सिंगल लेन है, जिससे वाहनों की आवाजाही बड़ी मुश्किल से हो पाती है। दरअसल सेना के बड़े वाहनों की आवाजाही सिंगल लेन की वजह से चुनौतीपूर्ण बनी रहती है। अब BRO सड़क को डबल लेन करने जा रहा है। जोशीमठ से मलारी तक करीब 60 किलोमीटर BRO डबल लेन का कार्य पूर्ण कर चुका है। मलारी से नीति गांव तक करीब 20 किलोमीटर सड़क बदहाल है, जो जल्द ही बेहतर होगी। बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा का 4 दिवसीय दौरा मंत्रिमंडल और कोर कमेटी की बैठक के साथ संपन्न हुआ। इन दोनों बैठकों के बाद जेपी नड्डा ने संगठन की वित्तीय स्थिति का जायजा लिया। मुख्यमंत्री और मंत्रियों के साथ बैठक में सरकार का प्रदेश पर प्रभाव, चुनावी स्थिति के विषय पर चर्चा हुई, जिसके बाद नड्डा ने कोर ग्रुप के साथ बैठकें भी की। इस बैठक में वर्तमान राजनीतिक स्थिति व आगामी रणनीति पर चर्चा हुई। इस बैठक की ब्रीफिंग राज्य मंत्री धन सिंह रावत ने की। बैठक के बाद जेपी नड्डा जॉलीग्रांट के लिए रवाना हुए। बीजेपी के बूथ समिति बैठक में एक कार्यकर्ता ने किसान आंदोलन पर जेपी नड्डा से जब सवाल पूछा तो उन्होंने कहा कि लोकसभा चुनाव के दौरान कांग्रेस ने जिस कानून को अपने चुनावी घोषणा पत्र का हिस्सा बनाया था, उसे आज बीजेपी सरकार ने पास कर दिया तो वह विरोध कर रहे हैं। इससे कांग्रेस की पोल खुलती है। देवभूमि उत्तराखंड के उच्च हिमालय क्षेत्र में बर्फबारी शुरू होने के साथ ही गंगा व उसकी सहायक नदियों में पानी की मात्रा में कमी आई है। सेंट्रल वाटर कमीशन के विशेषज्ञ गढ़वाल क्षेत्र में उनतालीस स्थानों पर नदियों के जल प्रवाह का अध्ययन में जुटे हुए हैं। सेंट्रल वाटर कमीशन का कहना है कि नदियों में जरूरत के मुताबिक पर्याप्त मात्रा में अभी पानी है, ऐसे में चिंता की कोई बात नहीं है। हरिद्वार में पिछले साल 6 दिसंबर को गंगा का जलस्तर 290.30 मिलीलीटर था, वहीं इस साल दो सौ इक्यानवे दशमलव उनतीस मिलीलीटर है। हरिद्वार में पिछले साल 6 दिसंबर को गंगा का जलस्तर 290.30 मीटर था, वहीं इस साल दो सौ इक्यानवे उनतीस मीटर पाया गया है। जानकारों के मुताबिक उच्च हिमालय क्षेत्रों में होने वाली बर्फबारी और मौसम में आए बदलाव के चलते गंगा और उसकी सहायक नदियों में जल प्रवाह की कमी आई है। उत्तराखंड जल विद्युत निगम की ओर से राज्य में पर्वतीय इलाकों में जगह-जगह लगाए गए हाइड्रो प्रोजेक्ट की फिलहाल पर्याप्त मात्रा में पानी मिल रहा है। वहीं हरिद्वार व उसके आगे के खेतों की सिंचाई के लिए नहरों में पर्याप्त पानी है। फिर भी गंगा व सहायक नदियों में जल प्रवाह की लगातार मॉनिटरिंग की जा रही है। साथ ही इसकी रिपोर्ट सेंट्रल वाटर कमीशन को भी भेजी जा रही है। कोरोना का प्रकोप पूरी दुनिया में लगातार जारी है। एईएसए में उत्तराखंड में 424 नए मामले सामने आए हैं, जबकि 4 लोगों की मौत हुई है। प्रदेश के स्वास्थ्य विभाग के द्वारा जारी बुलेटिन के मुताबिक 424 नए मरीजों के मिलने के साथ ही प्रदेश में कोरोना वायरस संक्रमितों की संख्या बढ़कर सतहत्तर हजार नौ सौ सत्तानवे हो गई है। ताजा मामलों की बात करें तो 171 dehradoon जिले में सामने आए हैं, जबकि हरिद्वार में 59 और नैनीताल में 40 मरीज। प्रदेश में 4 और कोविड मरीजों ने दम तोड़ा। महामारी से अब तक प्रदेश में बारह सौ पिचासी मरीजों की जान गई है। प्रदेश में 346 और मरीज ठीक होकर घर गए और अब तक कुल सत्तर हजार छह सौ चौंतीस मरीज इलाज के बाद ठीक होकर घर जा चुके हैं। फिलहाल अपना उत्तराखंड में इतना ही। आप जुड़े रहिए NEWZ WORLD INDIA के साथ।